हम लोग आपके बीच में ये बताने आये हैं कि भारत के देश के यसस्वी प्रदानमंत्री नरेद्ध मोधी जी ने बिहार जैसे गरीब राज को अपना भरपूर सयोग देने का काम किया बिहार जैसे राज जो आर्थिक रूप से कमजोर रहे तो 2017 में GST की पूरी व्यवस्ता कड़ा करके जो अवादी था उसका लाब बिहार जैसे राज को दिया और देश में जब जब इंडिया की सरकार बनी चाहिए वो सरदे अटल विहारी बाजपई जी की सरकार हो तब भी इसे सहायता विहार को करने का काम किया गया नरिन मोदी जी की सरकार में 2014-15 में सवयोग करने का काम किया गया और कली आदनिये बिक्त मंत्री आदनी स्रीमती निर्मला सिता रुमंजी ने देश में जब बजट पेस किया तो विहार जैसे आर्थिक रुप से गरीव राज को जहां बाढ़ की हम चिंता करते थे इस विहार को साड़े 11,000 करूपिया सिर्फ बार से सुरक्चा देने का प्रदान किया इसके साथ साथ पहले से दो हमारे एक्सप्रेसवे सिल्ली गुडी से गोरकपूर तक का और रक्सौल जहल दिया दो एक्सप्रेसवे हमारे सुकृत थे कली देश के यसस्वी प्रदान मंतरी जी के नित्रित में तीन और एक्सप्रेसवे विहार जैसे राज को मिला बक्सर से लेकर भागलपूर जो विहार के बॉर्डर तक पिरपाइती के इलाके तक होगा उसको एक्सप्रेसवे बनाने का काम किया जाएगा और इसमें पूरी ववस्ता की चिंता की जा रहे है ये सिप एक्सप्रेसवे नहीं होगा ये बिहार के लिए मील का पत्तर सावित होगा गंगा में चाहे वो सोन का पानी हो चाहे वो भुनपुन का पानी हो क्यून नदी का पानी हो बढ़वा नदी का पानी हो चाहे वो चानन का पानी हो सब को स्टोरेज करने की भी विवस्ता इस एक्सप्रेस्वे के माध्यम से होगा प्लांटेशन का पूरा एक कॉरिडोर बनेगा उसी तरह बोध गया से बैसाली और पट्टना से पुर्निया अभी पुर्निया खगडिया होके लोग जाते हैं एक नया ग्रिन फिल्ड हाइवे सुपर हाइवे जो एक्स्प्रेस वे है उसको बनाने का निंड़ाई भारत की सर पुरी तरह यहां से जंदाः जंदाः से समस्तिपूर के रोसडा सिवरी बक्तियारपूर सोनवर्सा दमदाहा और पुर्निया एड क्वार्टर जाने का काम करें इसलिए सातियों लगातार देश के यससवी प्रधानमत्री नर्द मोदी जी के नेत्रित में वियार में जह 24 000 क्रोंट देने का काम किया उसी तरह देश के यसस्वी प्रधानमत्री जी के नेत्रित में क shifts, जाड करोई रोप Uno लगाने का काम जो खागलपूर के इलाके में होगा पिरिपएटी के इलाके में होगा इसको भी सुकृति देने का का की एरपॉर्ट्स हैं कभी कई हॉस्पिटल हैं चार हुणान योजना के तहप इसको टेक अप करने का काम किया गया है भागलपूर्ट मुझपरपूर्ट रक्सॉल और गोपालगर्ड और राजसरकार के द्वारा भी कई एर्पोर्ट से बनाने वाले राजगीर है डेरी है सारसा है इन जगों पर भी हम राजसरकार के माध्यम से हम बेगूसरा है यह सभी जगह पर एर्पोर्ट का निर्मान हम लोग करने का काम करेंगे आठ लगवग मेडिकल कॉलेज को इसमें जोड़ने का काम देश के एसस्वी प्राम नतीजी ने किया है लेकिन सवभाविक है कांग्रेस पार्टी जो विकास बिरोधी है यदि आज यदि 75 वरस से अधिक वर्स हो रहे हैं देश की आजादिक उसमें से 55 वर्सों तक सिर्फ कांग्रेस पार्टी ने राज किया यदि कांग्रेस ने विकास कर दिया होता तो दूसरे पार्टी को विकास की चिंता नहीं करनी पड़ती दुनिया में हम आगे पड़ गया होती जो एकनॉमिके तोर पर हमको चिंता करना पड़ता है देश के यससवी प्रदान मंत्री जी लगातार इसकी चिंता करता है और एक ग्यारवे अस्तान से पांचमे अस्तान पर आर्थिक व्यस्ता को लाने का काम किया इसलिए कई चीजें अभी और हम लोगों को काम करना है खासकर मैं देश के यससवी प्रदान मंत्री जी को धन्दवाद देता हूँ कि 10 लाग करो रुप्या इस देश के इंफ्रासक्चर अर्वन इंफ्रासक्चर को विक्सित करने के लिए दिया है तीन लाग हॉसिंग का प्लांटीन क्रोर हॉसिंग घर बनाने के लिए पुरे देश में विस्ता किया गया लोग अपना ब्यान दे रहे हैं एक महत्वकुन सदन का सत्र चल रहा है और आप सोचिए युवराद ही गायद है कोई लोग तन से प्यार नहीं है यह सत्ता विरासत में मिली है लेकिन इसको समालने का भी काम रास्तिय जन्ता दल के लोग नहीं कर रहे और रास्तिय जन्ता दल वो जन्ता दल की सरकार नहीं जिसको चार अजार कड़ो रुप्या आदरी अटल व्यारी भाजपई जी की सरकार नहीं दिया था वो भी खर्चा नहीं कर पाई जब एंडिया की सरकार बनी आदिये सुसिल मोधी जी और नितिश कुमार जी की सरकार बनी तब जाकर उसको उपियोग करने का काम किया गया इसलिए लालू जी बिनास के लिए जाने जाते हैं वियार और आज ही देखिए आज इतना महत्वपू कोईiben बन राथ वियार में चात्रों का जीवन खराब नहीं हो उनके लिए कानून भंण रेत परिक्षा में संसोधन कानून लाए गया कि कोई कदाचार करते हूए कोई अपराद करते हूए कोई डखल करते हूए यदि कोई इस तोब व्यवस्ता करेगा तो उसके खिलाप लेकिन राजत के लोग महागटबंदन के उससे भी बाहर रहे इसलिए ये विकास बिरोदी है चातर बिरोदी है किसान बिरोदी है और बिहार में सिद्धवपरात का समर्थन रास्तिय जन्तादर या महागटबंदन कर सकती है बिसेश तोर पर ही अर्थिक सइयोग है, नेपाल की पानियों से जो बाड की स्थिति होती थी, उसके लिए भारत सरकार ने अध्ययन कराया, कई इसमें केनाल बनाने का काम किया जाएगा, कई जगा ब्राज बनाने का काम किया जाएगा, तो ये पूरी तरह study करने के बाद चिन्दित किया गया है और इसके साथ साथ आदलिया निर्वला सितारमन जी ने जरूर गोसना किया है कि नेपाल को भी नेपाल की भी समत्य ली जा रही है उनके साथ भी जुड़कर high level dam बनाने का काम किया जै ये बेसेस तोर पर आर्थिक साहता ही है जो वियार को मिला है